हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे। Welcome back to my channel Ranjita's unique world. अभी जैसे सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी है तो धीरे धीरे हमारी जो स्किन की प्रॉब्लम्स है, जो सर्दियाँ में सभी लोगों को होता है ऑलमोस्ट, जो राफनेस आ जाती है स्किन पे, dryness आ जाती है, या फिर हमारी स्किन पे जो ब्रेकआउट्स हो जाते हैं विंटर्स की वजह से, तो इसके लिए आज मैं आप लोगों के साथ एक homemade winter night cream share करने जा रही हूँ, जिसे आप अगर टू थ्री मंथ्स तक कंटिन्यूअसली यूज़ करोगे तो आप देखोगे कि आपके चेहरे पे जो फाइन लाइंस या रिंकल्स के इश्यूज़ है या फिर जो रफनेस dryness हो जाते हैं सर्दियों की वजह से, वो बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही साथ अगर आपके स्किन पे कोई डार्क स्पॉट्स है या फिर कोई एक्ने मार्क्स है तो वो भी धीरे धीरे गायब होती चली जाएगी। तो इसके लिए जो मैंने आज होममेड ये night cream share करने जा रही हूँ, इसे आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसे बनाना भी बहुत इजी है और इंग्रेडिएंट्स भी हमारे घर पे ही मौजूद है, ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है कि कहाँ से हम अरेंज करें ये सब। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और आपकी स्किन रियली आप देखोगे कि इसके लगाने के बाद इसे नाइट को लगाना है और सुबह देखोगे कि आपको आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट महसूस होगी, एकदम बेबी सॉफ्ट जो बोलते हैं, एकदम ऐसे आपको फील होगी। साथ ही साथ जो रफनेस dryness विंटर्स की वजह से हमें फील करना पड़ता है वो भी बिल्कुल नहीं रहेगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना होता है। तो सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और आप वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। तो इसके बनाने के लिए सबसे पहले एक हम बाउल ले लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे अराउंड टू स्पून जैसा aloe vera gel. Aloe vera gel हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ करती है, हाइड्रेट करती है, तो इसलिए मुझे एलोवेरा जेल बहुत पसंद है, मैं हमेशा इसे यूज़ करती हूँ। इसके बाद हमें लेना है वन स्पून के जैसा यहाँ पे ग्लिसरीन। ग्लिसरीन के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं हमारी स्किन के लिए। ये हमारी स्किन को जो dryness है उससे उससे बचाता है और हमारी स्किन को एकदम सॉफ्ट जो बोलते हैं ना, वो बना के रखता है। इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे ये विटामिन ई कैप्सूल। तो मैंने यहाँ पे तीन कैप्सूल लिया है, आप आपके नीड के अकॉर्डिंग आप कितना क्वांटिटी का बना रहे हो उसी हिसाब से यहाँ पे ऐड कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे तीन विटामिन ई कैप्सूल ऐड किया है। विटामिन ई कैप्सूल हमारी स्किन पे जो फाइन लाइंस होती है, रिंकल्स होती है, उससे बहुत ज़्यादा लाइट करता है, साथ ही साथ कोई एक्ने मार्क्स है उसे भी रिमूव करता है और साथ ही साथ हमारी फेस पे जो ग्लो होती है वो लेके आती है। तो फिर मैंने यहाँ पे तीन विटामिन ई कैप्सूल को ऐड किया है। ऐड करने के बाद लास्ट में मैंने यहाँ पे ऐड किया है जो रोगन बादाम शीरीन का जो आलमंड ऑयल होता है, मैंने वो ऐड किया है ऑलमोस्ट यहाँ पे।
जैसे वन स्पून के करीब मैंने यहाँ पे ऐड किया है। जैसे कि अभी विंटर है तो इसलिए मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि कोकोनट ऑयल जम जाता है और क्रीम अच्छे से नहीं बनेगी, इसलिए मैंने कोकोनट ऑयल को यहाँ पे ऐड नहीं किया है। इसके बाद आपको ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है जब तक कि ना ये क्रीमी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाए। जब आप देखोगे कि ये वाइट फॉर्म में एक क्रीमी स्ट्रक्चर पे कन्वर्ट हो गया है, उसके बाद आपको एक टाइट कंटेनर में इसको भर के रख देना है और डेली रात को जब आप सोने जाओ तब आपको इसे लगाना है। तो मैंने यहाँ पे मिक्स कर दिया था अच्छी तरह से, ये देखिए एकदम क्रीमी फॉर्म में आ गया है। अभी हम इसे <clears throat> अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले आप या तो फेस वॉश से अपने फेस को <clears throat> वॉश कर लीजिए, उसके बाद आप इसे लगाइए। तो यहाँ पे मैंने फेस वॉश कर लिया था, उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा रोज़ वाटर से अपने फेस को वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद मैंने ये क्रीम को अच्छी तरह से अपने फेस पे अप्लाई किया था। तो धीरे धीरे आपको अप्लाई करना है, एकदम जल्दबाजी नहीं करना है, एकदम रब नहीं करना है अपनी स्किन को। बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हाथों से अपने फेस पे इसे ऑल ओवर फेस पे आपको इसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आप थोड़ा सा अपने फेस को थोड़ा सा हल्का सा थोड़ा मसाज कीजिए अपवर्ड डायरेक्शन में, ताकि जो ये क्रीम है अच्छी तरह से आपकी स्किन के अंदर तक जाए और आपको नरिशमेंट दे, आपको अच्छी तरह से इसका जो बेनिफिट से मिले। फिर थोड़ा सा अपने फेस को आप इससे हल्के हाथों से थोड़ा टैपिंग कीजिए। इससे क्या होगा ना, आपकी जो ब्लड सर्कुलेशन है स्किन में वो इंक्रीज़ होगा, इससे हमारे फेस पे जो ग्लो है वो वापस आएगी। So thank you guys, thank you for watching my videos. See you soon in my next videos. God bless you all, love you all, bye.